नमस्कार दोस्तों, मैं हूं RanaPratapRoy, आपका दोस्त, और एक बार फिर से स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel पर जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज़्यादा खास है। आज मैं आपको बताऊंगा CyclopamTablet के बारे में। CyclopamTablet एक एंटी स्पाज्मोडिक टैबलेट है और ये इंडोको रेमेडीज़ लिमिटेड का एक उत्पाद है। दोस्तों आज मैं इसके बारे में विस्तार से बताऊंगा, ये किस लिए काम करता है, इसका क्या-क्या साइड इफेक्ट्स है, क्या डोज लेना चाहिए वगैरह वगैरह। तो दोस्तों इसीलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चाहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो हमारे आने वाले जो भी वीडियोज़ है ज्ञानवर्धक वो आप तक पहुंच सकता है, उसका मैसेज या नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकता है। तो इसलिए बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस कर लेना। दोस्तों CyclopamTablet जिसके अंदर मौजूद होता है पैरासीटामोल और डाइसाइक्लोमिन। इसमें पैरासीटामोल का 500 mg दिया गया है और जो डाइसाइक्लोमिन है उसका 20 mg दिया गया है, जो कि पेट दर्द को कम करने के लिए किसी भी प्रकार का पर्याप्त है। दोस्तों जब पेट में दर्द होता है किसी भी वजह से, चाहे पेट में इन्फेक्शन है, डिहाइड्रेशन है या और बहुत सारे कारण होते हैं जिसकी वजह से आ, पेट में दर्द होता है। और जब पेट में दर्द होता है तो दर्द के साथ में थोड़ा-थोड़ा बुखार भी रहता है, तो उस कंडीशन में साइक्लोपैम जिसमें कि डाइसाइक्लोमिन और पैरासीटामोल है, इसको आप यूज कर सकते हैं। और इसका इस्तेमाल करने से आपको आ, किसी भी कारण से पेट में दर्द हो तो आपको उसमें आराम ज़रूर मिलेगा। जब भी आपके पेट में दर्द हो रहा है तो उस समय आप इस टैबलेट का इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लीजिए, क्योंकि आपका बिना जाने की आ, पेट में दर्द किस वजह से हो रहा है, इस टैबलेट का लेना कई बार ख़तरनाक हो सकता है। दोस्तों ये एक मामूली प्रोडक्ट नहीं है, ये इंडोको रेमेडीज़ का एक प्रोडक्ट है जो कि काफ़ी प्रभावशाली होता है और इसको लगातार आप लेंगे तो आपका जो परेशानी है वो बढ़ सकती है। दर्द तो आपका तुरंत कम कर देगा, लेकिन आपकी परेशानी अंदर से बढ़ जाएगी तो आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए आप डॉक्टर से ज़रूर सलाह लीजिए। और मान लीजिए आप इस टैबलेट का ले रहे हैं और लेने के बाद में कुछ समय के बाद में या कुछ घंटे के बाद में फिर से दर्द हो रहा है, तब आप इसका टैबलेट ले सकते हैं, लेकिन डॉक्टर को भी ज़रूर दिखाइए। आप अपने पेट का अल्ट्रासाउंड करा सकते हैं, पेट का एक्सरे करा सकते हैं। और आ, अगर आपका मल मूत्र ठीक प्रकार से नहीं आ रहा है तो उसके लिए आप आ, पानी अगर कम पी रहे हैं तो पानी पी सकते हैं। भोजन शुद्ध पीजिए, शुद्ध पानी पीजिए, तब आपका परेशानी जो है वो स्वतः ही ठीक हो जाएगा। और मान लीजिए पेट में गैस एसिडिटी हो रही है, उसकी वजह से आपको दर्द हो रहा है, तो CyclopamTablet के साथ साथ आप कोई एंटासिड भी ले सकते हैं, कोई एंजाइम टैबलेट भी ले सकते हैं और उससे आपको आराम से निजात पा सकते हैं पेट दर्द से। लेकिन मान लीजिए कई बार आपको मान लीजिए आपके पित्त में पथरी है तो उसकी वजह से दर्द होता है। कई बार ऐसा होता है कि उससे पता नहीं चलता है कि दर्द कहाँ पर हो रहा है। पूरे पेट में दर्द होता है, पूरे पेट में किसी भी स्थान पर आपको दर्द हो सकता है अगर पित्त की थैली में आपको पथरी है तो। तो इस प्रकार के जो गॉल ब्लैडर की जो स्टोन है तो वो आप उस उसकी वजह से अगर आपको दर्द हो रहा है तो आप इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी किडनी में स्टोन है, उस वजह से अगर आपके पेट में दर्द हो रहा है तो आप इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा टैबलेट है, आ, मैं तो कहूँगा कि सबसे अच्छा टैबलेट है। और मान लीजिए आपके स्टोमक में किसी भी वजह से दर्द हो रहा है, आपके इंटेस्टाइन या आंत में किसी भी कारण से पेट में दर्द हो रहा है आपके, तो आप इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। महिलाओं का पीरियड से संबंधित जो दर्द होता है, पीरियड से पहले या बाद में, उस समय आप इसके इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। डिलीवरी के बाद में जो दर्द होता है उस टैब उस कंडीशन में भी इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जा सकता है, उसमें भी बहुत अच्छा फ़ायदा करता है। और आ, पेट का किसी भी प्रकार का दर्द की वजह से कुल मिलाकर के ये बहुत अच्छा फ़ायदा करता है। लेकिन इसको बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं लेना चाहिए और इसका डोज भी जो है वो डॉक्टर ही आपको बताएंगे कि कितना अंतराल से लेना चाहिए, कितना बड़ा लड़का है या वयस्क आदमी है तो वो डॉक्टर ही आपको डिसाइड करेंगे कि आप कितना इसका टैबलेट लेना है, कितनी मात्रा में लेना है। बहुत छोटे बच्चों के लिए ये टैबलेट नहीं है और जो बड़े बच्चे हैं वो ले सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की परामर्श से वो निर्भर करेगा वो जो बच्चा है वो उसका वेट कितना है, उसका शारीरिक स्थिति कैसी है, तो उस पर निर्भर करेगा। और नॉर्मली क्या होता है, जो एक वयस्क व्यक्ति होता है जो जिसका कि सामान्य वजन हो, तो वो एक टैबलेट सुबह दोपहर शाम तीन टाइम ले सकता है। ज़्यादा इमरजेंसी में आ, आप इसका इस्तेमाल मिनिमम चार घंटा से पहले नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों ये जो टैबलेट है इसको हमेशा खाना खाने से बाद में ही लेना चाहिए और खाली पेट तो इसको कभी भी नहीं लेना चाहिए। तो CyclopamTablet बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद तो है, लेकिन इसका कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं। इसका जो मेन साइड इफ़ेक्ट है वो अगर आपको शूट नहीं कर रहा है या किसी वजह से रिएक्ट कर रहा है आपकी बॉडी में तो आपको कुछ परेशानी हो सकती है, जैसे कि मुंह सूखना, बॉडी में ऐठन सा होना। वैसे तो ये ऐठन को सही करता है, लेकिन कई बार इसको बढ़ा भी देता है अगर आपको ये शूट नहीं कर रहा है तो। बॉडी में रैशेज़ हो सकता है, उल्टी उबकाई, गैस अपच की समस्या भी हो सकती है। तो ये सब कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो कि हो सकता है और इसका इस्तेमाल छोड़ देने के बाद में ये अपने आप ही सही हो जाते हैं। लेकिन अगर परेशानी ज़्यादा है तो आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए। तो दोस्तों CyclopamTablet के बारे में जो भी मैंने संक्षेप में जानकारी दी है वो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी और ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा है हमारा वीडियो, हमारी जानकारी, तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों में। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।